Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो आज हम एसएसटी की जो है नेक्स्ट मैराथन देखेंगे। इसके पहले की जितनी भी मैराथन हुई है उसकी प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है, आप प्लेलिस्ट में जाके सारी वीडियोस देख सकते हैं। अच्छा, क्वेश्चन पेपर आप पूछते हैं तो आज जो है हम 17 जो जनवरी को जो पेपर हुआ था इसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं। अच्छा, जित जो लोग स्टार्टिंग से क्लासेस देख रहे हैं आप उसमें एक कॉमन देखेंगे कुछ क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं। आज भी जो मैं कराने वाली हूँ आप देखना इसके बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि पिछली शिफ्ट से मैच करेगा। और ये फैसला कौन ले पाएगा कि जी हाँ रिपीट हो रहा है, वही जिन्होंने बहुत सारे पेपर किए हैं। अब देखो आपने मान लो पेपर किए हैं दो और फिर आप बोलेंगे अरे नहीं रिपीट नहीं होता है, तो फिर तो आपकी बात में दम ही नहीं है ना। हाँ, आप 20 पेपर कर लीजिए, 24 के पूरे के पूरे पेपर कर लें, देन आपको पता चलेगा कि पेपर रिपीट होता है या नहीं होता है। ठीक है, जैसे आप में से बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आते हैं कि क्वेश्चंस रिपीट होता है, और दूसरी तरफ आप में से लोगों के जो है ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि आप जो है स्टार्टिंग से लेकर 7 फरवरी तक पूरी वीडियो जो जितने भी पेपर हो ना वो सब एक ही क्लास में कर दो। तो ठीक है, मैं वो भी करूँगी। एक्चुअली क्या ना कि अभी मुंह में छाले हुए तो बोलने में बहुत ज़्यादा पेन होता है, इसीलिए मैं नहीं ले पा रही हूँ। आप भी जानते हैं कि जब मुंह में छाले हो जाते हैं तो बोलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, बट आपका पेपर है इसलिए मैं मिस नहीं करूँगी। और हाँ, आपकी जो रिक्वेस्ट है इस पर भी मैं काम कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा वीडियो मैं शूट कर रही हूँ क्योंकि लगातार कर पाना जो है पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो वो भी वीडियो आपको मिल जाएगी जिसमें डेट वाइज मैं पूरा वीडियो लेकर आऊँगी, पूरा डेट वाइज रहेगा। चलिए, और पहले ही बोल देती हूँ लाइक शेयर सब्सक्राइब करने से कोई, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि आप सभी के बहुत सारे कमेंट आते हैं, आपके इतने नंबर हुए तो बहुत अच्छा लगता है। देखो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ये जरूरी नहीं है। जरूरी क्या है कि आपने मान लो मैंने 60 क्वेश्चंस कराए हैं तो अगर इसमें से एक क्वेश्चन भी आ जाता है ना तो आप वो सही करके आए। बाकी आप लाइक मत करो, शेयर मत करो, सब्सक्राइब मत करो। आप इवन मैं तो ये बोलती हूँ कि आप 2x की स्पीड में करके देख लो, ठीक है ना। कोई ये नहीं बोलेगा कि आप बढ़ा के देखो, मैं बोलती हूँ आप बढ़ा के देखिए, आपका जिसमें फ़ायदा हो रहा है ना आप वो करो। आप ये मत सोचो कि मैं आपको बोलूँगी कि नहीं नहीं तुम लाइक करो शेयर, जी नहीं, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये ज़रूर चाहूँगी मैं कि एग्जाम के बाद आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या एसएसटी का पेपर में आप, आपका क्लियर हुआ और आपके नंबर कितने हैं, उससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी। ठीक है, चलिए, और हिंदी के पेडागॉजी की भी वीडियो लाने की कोशिश करूँगी। देखिए यहाँ पर देखिए क्षुद्र ग्रहों के बारे में नीचे वाक्य जो है उसको पढ़ना है। सबसे पहले लिखा है कि ये सूर्य की परिक्रमा लगाते हैं, कभी कभार वे पृथ्वी के नजदीक आ जाते हैं, गिर जाते हैं। ये मंगल ग्रह व बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। देखिए ये आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि जो ये क्षुद्र ग्रह है, इंग्लिश वाला भी दिखा देती हूँ, इंग्लिश की बहुत रिक्वेस्ट आती है कि देखिए ये जो एस्टेरॉयड है इनका क्या काम होता है ये आपको पता होना चाहिए। तो अगर मैं इसको यहीं पर एक ऑप्शन आपको टिक करके बताऊं ताकि एक इंग्लिश वालों को भी थोड़ा सा फायदा हो जाए, तो देखिए इसमें जो है हमारा ए एंड सी वाला स्टेटमेंट सही होगा कि ये मूव करते हैं around the sun and they are found between the orbits of Mars and Jupiter. ये या इतना रट लो ना, ये इतनी बार पूछा गया है कि एस्टेरॉयड जो है कहाँ पर पाया जाता है, तो मार्स एंड जुपिटर, ये नाम ये रट लो, ठीक है। और ये मूव करते हैं अराउंड the सन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 3।
ठीक है, और हिंदी में भी देख लीजिए, अभी मैंने आपको बताया क्षुद्र ग्रहों के बारे में, तो क्या सही होगा, पहले तो ये सूर्य की परिक्रमा लगाते हैं और दूसरा कि ये मंगल ग्रह व बृहस्पति ग्रह की कक्षाओं के बीच में पाए जाते हैं। ठीक है, तो ए एंड सी, देखिए आपके जो भी कमेंट आते हैं मैं पढ़ती हूँ, उसके हिसाब से मैं करने की कोशिश करती हूँ। अगर आपको पसंद आएगा तो प्लीज़ कमेंट जरूर करें। तो ये बात हो गई, ठीक है, प्लीज़ ये रट लेना। अच्छा, इस पेपर में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं ना, ये सत्रह है, इसका अगर आपने पूरा क्वेश्चन अच्छे से याद कर लिया तो बाकी दूसरे शिफ्ट से भी मैच कर रहा है ये, ठीक है, इसलिए लेकर आई हूँ। चलिए अब चलते हैं इस पे 92। देखिए इसमें देखिए पूछ रहा है कि आप कथनों को पढ़ो और सही विकल्प का चयन करो। लिखा है कि पृथ्वी पर स्थानों को अवस्थित करने में विषुवत वृत्त एक महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु है और अपने स्थान से ध्रुव तारे का कोण माप कर कोई व्यक्ति विशेष अपने स्थान का अक्षांश जान सकते हैं। तो दोनों बातें ही सही हैं, तो मैं यहाँ पर ए और बी दोनों को सही करूंगी और जाऊंगी पहले के साथ। ठीक है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, और इसका इंग्लिश वाला भी दिखा देती हूँ। देखिए इसमें दोनों सही है ना कि equator is a very important reference point to locate place on earth and by measuring the angle of the pole star from his her place a person can find the latitude of his her place. तो दोनों बातें सही हैं, तो हम जाएंगे पहले के साथ। ठीक है, चलिए, हाँ बस ये है कि हिंदी इंग्लिश दोनों बार बार पढ़ने से थोड़ा सा समय वो चला जाता है। चलिए अब ये देखिए नाइन्टी थ्री और इस ऐसे इससे रिलेटेड एक ही क्वेश्चन आएगा, तो इसलिए आपको ज़्यादा परेशान नहीं होना है। यदि दो स्थान ए तथा बी क्रमशः 20 डिग्री ईस्ट तथा 95 डिग्री ईस्ट पर स्थित है, तो एक और बी के बीच में कितना समय अंतराल होगा? तो इसका राइट आंसर होगा पाँच घंटे। आपको नहीं आ रहा है कोई बात नहीं, 59 क्वेश्चन आपके हाथ में है, आप उसे करिए, एक क्वेश्चन के पीछे मत भागिए। और इसमें कुछ है नहीं इंग्लिश दिखाने वाला, तो चलो आगे बढ़ते हैं। 94 देखिए, और ये क्वेश्चन देखिए, आप खुद बताएंगे कि ये रिपीट हुआ है या नहीं, मैंने कराया था ना। इसमें देखो लिखा है कि ऋतुओं के कारण, ऋतु की बात हो रही है, तो अब ऋतु पे आपको ध्यान देना है। ऋतुओं के कारण के बारे में जो कथन दिया गया है उसमें से सही विकल्प का चयन करें। पहला लिखा है कि पृथ्वी के परिक्रमण तथा पृथ्वी के अक्ष के निश्चित दिशा में, देखिए मैंने रिवोल्यूशन की बात बताई थी ना, रोटेशन एंड रिवोल्यूशन, बट वहां पे मौसम भी था और यहाँ पर आपसे ऋतु पूछ रहा है, तो उसके बारे में पृथ्वी के अक्ष के निश्चित दिशा में झुके होने के कारण ऋतु परिवर्तन होता है, बात एकदम सही है। एंड ऋतु की बात हो रही तो ऋतुओं में परिवर्तन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है, बाकी घूर घूर्णन के कारण नहीं, आपको मैंने बताया है ये मौसम वाला है, ठीक है। जैसे तो चलिए सी वाला तो गलत हो गया। रोटेशन एंड रिवोल्यूशन पिछली कक्षा में हमने पूरी अच्छे से डिस्कस किया है, तो इसलिए एक एक मैराथन आपके लिए जरूरी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए एंड बी, ठीक है।
आप एक बार इंग्लिश वाला भी देख लीजिए। तो इसका राइट आंसर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये है ए एंड बी। इसमें क्या सही होगा कि revolution of the earth and the inclination of the earth fixed direction cause seasons and changes in the position of the earth around the sun changes seasons. ठीक है, तो ये दोनों बातें सही हो गई। चलिए अब 95 पे आ जाते हैं। चलो देख लेते हैं इसमें से कौन सा कथन सही है। 95 में पूछ रहा है। सबसे पहले लिखा है, हिंदी इंग्लिश दोनों दिख रहा होगा इसमें कि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन मानसून वन होते हैं। ठीक है, क्या ये बात सही है? तो जी नहीं, मैंने ऑलरेडी बहुत बार ये क्वेश्चन कराया है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंधी के पास पाए जाते हैं। यस, ये होगा सही। दूसरा, बट और भी पढ़ लेते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में पेड़ शुष्क मौसम में अपने पत्ते झाड़ देते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में साल, सागौन। आप मुझे बताइए, क्या हम लोग हम लोगों ने किया नहीं है पिछली क्लास में कि कौन से वृक्ष जो है किस तरीके के वन में पाए जाते हैं? तो वही तो क्वेश्चन रिपीट कर रहा है, ये दोनों गलत हैं। सही वाला क्या है? ये उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंध के पास पाए जाते हैं। ओके, चलिए देखो, रिपीट का मतलब ये नहीं कि पूरा छाप देगा, वो क्या करेगा, क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ के ना कहीं पे पूछ लेगा सही है, कहीं पे पूछ लेगा सही नहीं है। इस तरीके से क्वेश्चंस को आपको तैयार करना है। चलिए अब चलो 96 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, और ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए लिखा है कि सहारा रेगिस्तान के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें, तो क्या इसमें सही होगा ये आपको बताना है। तो आज का सहारा एक समय में पूर्णतः हरा भरा मैदान था। आज आप देखते हैं कि वहाँ पे कहीं भी हरा भरा नहीं दिखता है, बट पहले था। और यहाँ की जलवायु गर्म एवं शुष्क होती है। देखो दिन में तो 40 से 50 डिग्री टेम्परेचर होता है, बट रात में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। सहारा में जो है रातें अत्यंत ठंडी होती हैं तथा तापमान जो है गिरकर लगभग जीरो डिग्री। जी हाँ, जितना दिन में गर्मी होगी ना उससे ज़्यादा तो रात में ठंड पड़ती है। और सहारा रेगिस्तान में लोग भारी वस्त्र पहनते हैं। अब आप ये सोचेंगे कि जब गर्मी इतनी ज़्यादा है, जलवायु गर्म है, तो ये लोग भारी वस्त्र क्यों पहनते हैं? देखिए इतना ज़्यादा टेम्परेचर होता है तो इसीलिए ये लोग फुल कपड़े पहनते हैं और ढीले ढाले कि एयर जो है वो सर्कुलेशन बना रहे। साथ में यही कपड़े इनकी रात में मदद करते हैं, अत्यधिक ठंड से इनको बचाते हैं। ठीक है, इस वजह से ये पहनते हैं। तो बाकी सारी बातें सही हैं। तो क्योंकि कई लोग क्या करेंगे ना, मैं जानती हूँ, इसीलिए एग्जामिनर ने क्वेश्चन पूछा है, ए बी सी को सही करेंगे, बट वो कहेंगे भारी क्यों पहनेंगे, गर्मी होगी तो हल्के कपड़े पहनेंगे। तो इसलिए ये चीज़ ना लोगों के मन में आएगा और वो इसको गलत ठहरा देंगे, बट ऐसा नहीं है। और ऑप्शन भी दिया है, देखिए पहला आप सही करके आ जाएंगे, बट अगर आप जानते हैं तो इसका राइट आंसर होगा ए बी सी डी। और रीज़न क्यों है, क्यों भारी वस्त्र पहनते हैं, फुल कपड़े पहनते हैं जानबूझ के, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है कि उनकी पूरी बॉडी जल जाएगी। ठीक है, इसलिए वो पूरा ढक ढकते हैं और ढीले ढाले रहते हैं। अब ये नहीं कि जैकेट पहन के कोट नहीं, फुल पहनते हैं, वाइट कलर के कपड़े पहनते हैं, आपने देखा होगा पूरा फुल स्लीव का होता है, सॉरी पूरा फुल स्लीव का होता है, ऊपर से नीचे तक ढका रहता है। ओके, तो चलिए ये हो गया सही। अब 97 <clears throat> यहाँ पर देखो, यहाँ इसमें आपको ना सही सुमेलित करना है 97 में। तो पहले एक बार मैं बता देती हूँ, यहाँ पर देखो मूल सेल लिखा है, यहाँ पर कायांतरित सेल लिखा है। तो कुल मिलाकर पूछ रहा है कि इसमें से कौन सा सही मिलान है, ये आपसे पूछ रहा है। तो देखो चूना पत्थर मैंने पहले भी बताया है, संगमरमर सही है, और चिकनी मिट्टी स्लेट, बलुआ पत्थर संगमरमर ये गलत है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। ठीक है, चलिए मैं इंग्लिश वाला भी दिखा देती हूँ आपको। कुल मिलाकर ये पूछ रहा है कि किसका किससे मिलान सही है। यहाँ पे ओरिजिनल रॉक दिया, यहाँ पर मेटामॉर्फिक। इसका राइट आंसर मैंने क्या बताया, ए और बी, ये दोनों ही सही है। जैसे कि लाइमस्टोन मार्बल है और क्ले हमारा स्लेट है। ठीक है, चलिए अब हम आ गए 98 पे, और इसमें कुल मिलाकर आपसे यही पूछ रहा है कि इसमें से कौन सी जो है वायुमंडल का एक बड़ा भाग बनाती है, कौन सी गैस। ठीक है, तो ये आप सभी को पता ही है, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। आप मुझे प्रतिशत में बताइए नाइट्रोजन ऑक्सीजन कितना है। ठीक है, और एक मैं ऑप्शन दे रही हूँ 78%, ऑक्सीजन 21%, क्या ये सही है या नहीं सही है, ये भी मुझे आप बताइएगा। तो सबसे बड़ा भाग यही है। और ऑर्गन तो हमारा जीरो पॉइंट में होता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी, बट हाँ ऑक्सीजन नाइट्रोजन की मात्रा जो है सबसे ज़्यादा है वायुमंडल में। सो हमारा 4 ऑप्शन इज राइट. जहाँ पे इंग्लिश की जरूरत लगेगी मैं आपको दिखा दूंगी। ये देखिए, ये हमारा कौन सा क्वेश्चन है, 99। चलिए ये देखिए, इसमें देखिए क्या पूछ रहा है कि इन कथनों को पढ़ो तथा उपयुक्त विकल्प का चयन करो। कथन ए क्या लिख रहा है कि बाह्य जो वायुमंडल में मौसम संबंधी, कितनी बार मैंने बताया, ये तो ट्रोपोस्फीयर में होता है, जिसे हम ट्रो क्षोभ मंडल बोलते हैं, है कि नहीं, ट्रोपोस्फीयर में होता है मौसमी घटनाएं, और ये लिख दिया बाह्य वायुमंडल में, तो ये तो बात वैसे ही गलत हो गई। पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगें इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती हैं। जी हाँ, बाह्य वायुमंडल में, ये देखो रिलेट किससे कर रहा है, यहाँ पर देखो, सबसे पहले तो बाह्य वायुमंडल में मौसम संबंधी घटनाएं नहीं होती हैं, बट जो बाह्य वायुमंडल है इसी से क्या होता है, पृथ्वी से प्रसारित, क्योंकि इसी के बारे में ही बोल रहा है ना, यहीं पे क्या होता है, रेडियो तरंगे इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती है। तो बी तो सही है बट ए गलत है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4। ओके, चलिए फिर से स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है और ये हमारा 100 है। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चंस ऐसे ही रिपीट होता है, ठीक है ना, शब्दों के साथ तोड़ मरोड़ के। इसमें देखिए, इसमें पूछ रहा है अमेजन बेसिन के बारे में पूछ रहा है कि इसमें वनों के विनाश के बारे में ए और बी दिया गया है, आपको सही विकल्प का चुनाव करना है। किसके बारे में, अमेजन बेसिन। सबसे पहले लिखा है कि वर्षा के कारण मिट्टी की ऊपरी परत बह जाती है, ये आप सभी जानते हैं, एवं सघन वन जो है बंजर भूमि में बदल जाता है। जितनी मिट्टी की ऊपरी परत हटेगी ना, उतना ही वो बंजर भूमि में बदल जाता है। विकास गतिविधियों के चलते अमेजन बेसिन में वर्षा वन का बड़ा भाग जो है वो लुप्त होता जा रहा है। जी हाँ, ये इसका रीजन, दोनों बातें एकदम सही हैं, स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, दोनों ही सही है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड। ओके, चलिए और जो इंपॉर्टेंट लगे ना आप नोट करते जाओ। नोट करने से क्या होता है कि आपको एग्जाम के समय में कॉपी से रिवीजन करने में बहुत हेल्प मिलेगी। चलिए 101 देखिए, इसमें पूछ रहा है कि सतत पोषणीय विकास को सुनिश्चित करने के लिए निम्न में से कौन से कदम उठाए जाने चाहिए। तो चलो देख लेते हैं। अच्छा, इंग्लिश भी देख लो इसका। तो ठीक है, आपको सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में पूछ रहा है, तो इसमें से कौन से कदम हमको उठाना चाहिए। तो अगर मैं इसका राइट आंसर यहाँ पर टिक लगा दूं तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए एंड सी। तो जो लोग इंग्लिश मीडियम से आप यहाँ पर देख सकते हो, मोर फोकस ऑन द, हमको किस पे ज़्यादा रिन्यूएबल रिसोर्सेज पे फोकस करना चाहिए एंड जो एल्टीट्यूड्स एंड प्रैक्टिस है टुवर्ड्स द एनवायरनमेंट, इस पे करना चाहिए। तो ए एंड सी। इंग्लिश में भी देख लीजिए, मतलब नवीकरणीय संसाधनों के इस्तेमाल पे हमको जोर देना चाहिए अगर आप सतत पोषण विकास को सुनिश्चित करना चाहते हैं, एंड हमको पर्यावरण के प्रति व्यवहार और अभ्यास में परिवर्तन करना चाहिए। तो ए एंड सी ये वाला हमारा राइट हो जाएगा। दूसरा, ठीक है, चलिए तो 101 हो गया। अब हम आ गए 102 पे। क्वेश्चंस भी बताती जा रही हूँ, ये रहा। चलिए 102 नंबर का क्वेश्चन देखिए, पूछ रहा है कि इसमें एक प्रारंभिक स्तर की कक्षा में जनसंख्या पिरामिड की सहायता से निम्न में से कौन से उप विषय पढ़ाए जा सकते हैं। मतलब जनसंख्या पिरामिड से रिलेटेड आप कौन से उप विषय पढ़ा सकते हो। तो देखो, हम इसमें जन्म एवं मृत्यु दर पढ़ा सकते हैं, क्योंकि जनसंख्या की ही तो बात हो रही है ना। महिला और पुरुषों की जनसंख्या की हम तुलना कर सकते हैं कि कितना ज़्यादा है कितना कम है। साथ में हम जो श्रमिक संख्या बढ़ रही है इसके बारे में भी। बट ये प्रवचन स्वरूप ये नहीं है जनसंख्या पिरामिड में, उपविषय पढ़ाने के लिए सही नहीं है। तो केवल ए बी एंड सी ये सही है। तो option number one will be right. ठीक है, चलिए अब 103 पे आ जाइए। वही है स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बार बार। देखिए स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन क्या लिख रहा है कि इसमें पूछ रहा है दो कथन दिए गए हैं और आपको बताना है कौन सा सही है। सही पे ध्यान दो, ठीक है। पहले देखो लिखा है कि सहकारी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों या पूर्तिकारों, कामगारों अथवा दोनों द्वारा होता है। जी हाँ, ये बात सही है। और नीचे लिखा है कि मारुति उद्योग लिमिटेड और steel authority of India limited सहकारी उपक्रम के उदाहरण है। ये बात एकदम गलत। कच्चे माल से रिलेटेड जो चीजें हैं ना, उत्पादक पूर्तिकार, ये हमारा सहकारी क्षेत्र के उद्योगों का स्वामित्व और संचालन है, इन दोनों के द्वारा होता है। बट ये बोल रहा है कि जो मारुति उद्योग है, जो स्टील अथॉरिटी है, ये भी इसके उदाहरण है, तो ये बात गलत है। तो इसमें राइट क्या कौन सा होगा, केवल एक है, पहला। ठीक है, चलिए 103 भी हो गया। अब हम आ गए 104 पे। इसमें देखिए 104 में पूछ रहा है कि लगभग 2300 वर्ष पूर्व तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामियों को क्या कहते थे।
बताइए। और इसमें तमिल को इंग्लिश में भी वही बोलेंगे, तमिल ही बोलेंगे। तो क्या कहते थे, मैंने पहले ही बताया है, वेल्लार। ठीक है, ये इसका राइट आंसर है। तो तो जो भी लिखा हुआ है यहाँ पे कि लगभग 2300 वर्ष पूर्व जो तमिल क्षेत्र है उसमें बड़े भूस्वामी को क्या कहते थे, तो वेल्लार कहते थे। पहला सही हो जाएगा, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए 105 पे देखिए, 105 में यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि हमें ज्ञात है कि हड़प्पा कालीन लोगों ने हल का प्रयोग किया था क्योंकि पुरातत्वविदों के साक्ष्य मिले थे। अब यहाँ पे क्या होगा, किसके मिले थे? वास्तविक हल के, मुहर के, खिलौना हल के कि गुफा में बनाए गए चित्र में हल? बताइए किसके मिले थे? तो यहाँ पर मिले थे खिलौना हल के। तीसरा सही हो जाएगा। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए, अगर ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछेंगे जो कि कंफ्यूजन इसमें बहुत होता है। हो गया। अब हम आ गए 106 पे, और ये क्वेश्चन आप मुझे बताइए कि क्या ये रिपीट हुआ है या नहीं हुआ है, प्लीज ईमानदारी से बताना। इतनी बार तो मैं इसको करा चुकी हूँ। शिल्पाधिकारम की रचना की गई थी जो तमिल महाकाव्य है, किसके द्वारा किया गया था? इलांगो के द्वारा। ठीक है, शिल्पाधिकारम रट लो कि शिल्पाधिकारम कहीं पर भी आया तो इलांगो, और ये क्या है, ये तमिल महाकाव्य है, ये भी आपको ध्यान रखना है। दूसरा सही हो जाएगा। चलिए 106 भी हो गया। अब हम 107 पे आते हैं। देखिए 107 में शासकों द्वारा मंदिर और मस्जिदों का निर्माण किया गया था, आप सभी जानते हैं, तो सही विकल्प का चयन करें। भगवान के साथ अपनी घनिष्ठता घोषित करने के लिए क्या मंदिर मस्जिद का निर्माण इसीलिए किया गया था? तो जी हाँ, कि हम भगवान के साथ अपनी घनिष्ठता घोषित कर सकें। शक्ति और वैभव प्रदर्शन करने के लिए, पुजारी वर्ग को संतुष्ट करने, उनका समर्थन पाने के लिए, इसीलिए किया गया था। तो तीनों की तीनों बातें सही हैं। चौथे के साथ जाएंगे। चलिए अब हम आ गए 108 पे। देखिए 108 में इसमें क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी क्षेत्रीय भाषा का प्रयोग उपमहाद्वीप के सरकारी अभिलेखों में सबसे पहले हुआ था? तो ये तो रटने वाला है, मलयालम। याद रखिएगा मलयालम जो है ना सबसे पहले हुआ था उपमहाद्वीप के सरकारी अभिलेखों में। तीसरा जो है सही हो जाएगा। चलिए 108 भी हो गया। अब हम आते हैं 109 पे। यहाँ पे कुछ समझाने वाला तो है नहीं, आप भी जानते हैं। अब मैं इसमें क्या समझाऊं, ये तो सब फैक्ट वाले क्वेश्चन है ना, तो पेडागॉजी में तो समझाया भी जा सकता है। अब 109 में देखिए, इसमें पूछ रहा है कि संघ सही मायने में एक संगठन था क्योंकि, इंग्लिश भी देख लो, A Sangh was an association in the true sense because, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? क्योंकि many members ruled together through discussion and debates, इसीलिए केवल पहला ही सही है। इसलिए नहीं कि यहाँ पर वुमेन एंड जो कम मेकर्स है to participate in the assemblies, नहीं, जो मेनी मेंबर्स हैं वो रूल करते थे टुगेदर, एक साथ, थ्रू डिस्कशन और डिबेट्स में, इसीलिए हम संघ को क्या कहते हैं? एसोसिएशन कहते हैं इन द ट्रू सेंस। तो रीजन एकदम सही है, पहला सही हो जाएगा। हिंदी में भी समझा दूंगी। देखिए संघ की बात हो रहा है कि ये सही मायने में एक संगठन था क्योंकि कई सदस्यों ने एक साथ चर्चाओं और विवादों के माध्यम से शासन किया। पहला सही है, बट ये नहीं कि इसमें महिलाओं और कामकरों को सभाओं में भाग लेने के लिए सम्मिलित किया गया था, जी नहीं, केवल डिबेट और इस पर डिस्कशन करने के लिए किया गया था। तो पहला सही हो गया और दूसरा गलत हो गया, मतलब बी गलत है। 109 भी हो गया ना। अब चलो 110 पे आते हैं। कमेंट करके बताना कितना सही कर पा रहे हो आप लोग। अब ये तो मुझे लगता है आप सभी को पता होगा। पहली सूती कपड़ा मिल कहां पर स्थापित की गई थी? कलकत्ता, बंबई, मद्रास, सूरत। बताइए, इंग्लिश भी देख लीजिए, बताइए। सभी जानते हैं बॉम्बे। फर्स्ट कॉटन जो है वो कहां पे स्थापित किया गया था? बॉम्बे में किया गया था। राइट आंसर इसका क्या होगा? बॉम्बे। एक मिनट, बॉम्बे ये रहा, ठीक है ना। पहली सूती कपड़ा मिल, बहुत से लोगों को लगता है कि अहमदाबाद है, नहीं, बंबई में स्थापित किया गया था। दूसरा सही है। 111, और ये फिर से वही स्टेटमेंट वाली चीजें हैं कि भारत में जो है प्रचारकों की गतिविधियों के संदर्भ में ए और बी जो है इस कथन पे इसको पढ़ो और बताओ इसमें से क्या सही है। तो चलो देखते हैं। सबसे पहले देखो 1813 तक ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में प्रचारक गतिविधियों के विरुद्ध थी, जी हाँ। और दूसरा लिखा है कि कंपनी को भय था कि प्रचारकों की गतिविधियों की वजह से स्थानीय जनता के बीच असंतोष पैदा होगा और लोग भारत में अंग्रेजों की उपस्थिति को शक की नजर से देखेंगे। तो जी हाँ, व्याख्या भी सही है और ये स्टेटमेंट भी सही है, तो हम जाएंगे 4 के साथ, ठीक है। चलिए हो गया इस 111 तक। अब आ गए 112 पे। 112 में देखिए क्या पूछ रहा है कि 1840 में बॉम्बे में परमहंस मंडली की स्थापना क्यों की गई थी? तो किस लिए किया गया था? जाति उन्मूलन के लिए किया गया था। ये गलत वाली चीजें याद मत रखना कि लड़कियों की शिक्षा, महिलाओं की स्वतंत्रता, विधवा पुनर्विवाह, जी नहीं, परमहंस मंडली की स्थापना ही इसलिए की गई थी ताकि क्या कर सकें, अबोलिशन ऑफ कास्ट, जाति उन्मूलन के लिए। तो दूसरा सही हो जाएगा, याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब हम आते हैं 113 पे।
चलिए यहाँ पर लिखा है कि निम्न में से कौन से हिंदू सभाओं के कट्टर आलोचक थे तथा उन्होंने कहा कि ब्राह्मणों से निचली जातियों पर अपनी सत्ता तथा महिलाओं पर पुरुष का प्रमुख स्थापित करने के लिए मनु द्वारा रचित संहिता, भगवत गीता और रामायण जैसी पुस्तकों का सहारा लिया है। तो ये किसने कहा? ठीक है, तो ये कहा पेरियार ने। फोर ऑप्शन इज राइट. चलिए अब आ गए एक सौ चौदह वन, यहाँ पे देखिए फिर से ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछा हुआ है और दोबारा से आपके सब आपके सामने है। अच्छा, आपने इसका स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा ना, मैंने थोड़ा समय दिया ही है आपको। कहाँ गया, ये रहा, ये क्वेश्चन नंबर वन एक सौ तेरह। आपने स्क्रीनशॉट लिया है कि नहीं लिया है? क्योंकि बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि स्क्रीनशॉट के समय रुक जाया करो, तो ठीक है रुक गई हूँ। तो हो गया एक सौ तेरह का। अब चलो एक सौ चौदह। चलिए यहां पर देखो पूछ रहा है कि भारत में जाति प्रथा के विरुद्ध आंदोलन के कथन में दो कथन पढ़ो, सही विकल्प का चयन करो। पहला लिखा है कि 1927 और 1935 के बीच भीमराव अंबेडकर ने मंदिरों में प्रवेश के लिए तीन आंदोलन चलाए। जी हाँ, आप जानते ही हैं कि मंदिरों में जाने नहीं दिया जाता था जो निचली जाति के लोग हैं। वह पूरे देश को दिखाना चाहते थे कि समाज में जाति पूर्वाग्रहों की जकड़ कितनी मजबूत है, और आज भी है ऐसा। आज भी बहुत सारी ऐसी घटनाएं आती हैं। देखा होगा आपने, एक छोटा सा बच्चा मंदिर में चला गया या कोई और ऐसा चला जाता है, पूरा मंदिर ही धुलवा देते हैं, जो कि बहुत गलत चीज़ है। तो दोनों ही बातें सही हैं और हम जाएंगे फोर के साथ, व्याख्या भी सही है। चलिए अब हम आ गए एक सौ पंद्रह पे। देखिए एक सौ पंद्रह में क्या चीजें सही हैं। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन अचानक से रोक दिया। आप सभी जानते हैं कि गांधी जी जो है हिंसा नहीं चाहते थे। उन्होंने पहले ही बोला था कि जो भी होगा हम उसमें हिंसा नहीं करेंगे। वो हमेशा से अहिंसा के समर्थन थे, आप जानते ही हैं। तो इसीलिए क्योंकि असहयोग आंदोलन आप जानते ही हैं इन्होंने स्टार्ट किया, उसके बीच में हिंसा हो गई, तो इन्होंने इसीलिए रोक दिया क्योंकि हिंसा हो गया था। ये नहीं कि अंग्रेजी सरकार कुचल रहे थे या कामयाब नहीं हुआ या फिर बड़े नेता, जी नहीं, आपको पता है ये हिंसा के खिलाफ थे और इसलिए इन्होंने रोक दिया। तो तीसरा सही हो जाएगा, ठीक है। इट बिकम्स वायलेंट, इसलिए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को रोक दिया गया था, जिससे कि बहुत से लोग जो है नाराज भी हुए थे। तो चलिए ये क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सा नंबर है, एक सौ सोलह, और इसको क्रोनोलॉजी ऑर्डर में आपको अरेंज करना है। तो चलिए ये तो आसान है, गांधी जी से रिलेटेड है, आप सब कर लेंगे। दांडी मार्च, भारत छोड़ो आंदोलन, रॉलेट जो है खिलाफत आंदोलन, तो आप इसको क्रम में लगाइए। तो सबसे पहले इनका कौन सा हुआ था, तो आप जानते हैं रॉलेट, जो कि काला कानून था, इसी के बाद से विवाद बढ़ता है। उसके बाद से खिलाफत आंदोलन, तो ये पहला हो जाएगा, ये दूसरा हो जाएगा। उसके बाद से हमारा दांडी मार्च, और उन्नीस सौ बयालीस में, ये देखिए ये लास्ट में था उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन। तो आप समझ सकते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा, ये होगा। ये रट लो क्योंकि ये पूछेगा क्रोनोलॉजी में लगाने को, ठीक है। चलिए अब ये हम 117 पे आ गए और ये तो वही कई बार पूछा है, आसान भी है बहुत, कि भारतीय योजना आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1950 में हुई थी। बस ये तो बहुत सिंपल है, रट लो, 1950 में हुई थी भारतीय योजना आयोग की स्थापना। चलिए चलिए 118 नंबर का क्वेश्चन देखिए, the term unity in diversity मतलब विविधता में एकता किसके द्वारा रचा गया शब्द है? तो ये है जवाहरलाल नेहरू। रट लो क्योंकि बहुत से लोग महात्मा गांधी लगा के चले आते हैं, ठीक है। चलिए, मतलब विविधता में एकता किसके द्वारा रचा गया है? तो ये रचा गया है जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। अब हम आ गए 119 पे। चलिए इसमें देखिए किसके विचार हैं जब हम लोगों को एक छवि में बांध लेते हैं। Our beliefs when we fix people into one image, जब हम एक इमेज में सबको फिक्स कर देते हैं तो वो होता है स्टीरियोटाइप। मतलब आप जो है पुरानी जो चीजें चली आ रही हैं आपने उसी को क्या कर दिया है, बांध दिया है, एक सभी लोगों को फिक्स कर दिया है एक इमेज में, तो ये होता है स्टीरियोटाइप, रूढ़िबद्ध धारणाएं, जिसे आज भी लोग इतने जकड़े हुए हैं कि अगर आप घर में बोल दें कि नहीं नहीं ये गलत है, लोग मानते नहीं हैं। So option number four will be right. 120, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश पहले एक बार हिंदी दिखा देती हूँ। देखिए 120 में ग्रामीण प्रशासनिक व्यवस्था में एक लेखपाल का क्या कार्य है? तो आप जानते ही हैं, उसको जमीन को नापना, उसको रिकॉर्ड रखना है, सिंचाई का प्रबंधन, ग्राम सभा और लेखपाल का परीक्षा भी आपने दिया है ग्राम पंचायत, तो आप आसानी से दे सक, देख सकते हैं। देखो लेखपाल जो भी लोग बनते हैं ना, उनका काम क्या होता है, जमीन को नापो और उसका रिकॉर्ड रखो, तो पहला सही हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमने 30 क्वेश्चंस कर लिए हैं और बाकी के जो 30 क्वेश्चन है, क्योंकि लगातार फिर से बोल पाना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, छाले हुए हैं इसीलिए, तो 5 बजे फिर से आपको 30 क्वेश्चंस मिल जाएगा, क्योंकि आपको पता है मैं डेली जो है पूरा सेट करवाती हूँ, तो मैंने इस सेट का जो है 30 क्वेश्चन अभी करा दिया है और इसका 5 बजे भी प्लीज़ देख लेना, वो आपको 30 सेट, तो पूरा तो मैं करवा के रहूँगी, चाहे जो भी हो, थोड़ा सा ब्रेक ले लेती हूँ, फिर से दोबारा से क्लास ले लूँगी। तो ये आपको मिल गया ना, शाम को 5 बजे भी याद रखना, शाम को 5 बजे इसका अगला 30 सेट आपको करना ही है, क्योंकि अभी पूरा क्वेश्चन बाकी आप ये देख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट ये सारे क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ से हम कंटिन्यू करेंगे 121 से, ठीक है ना, पॉलिटी वाला सेक्शन, उसके बाद आपका पूरा ज्योग्राफी बचा है, पूरा आपका पेडागॉजी बचा है, पूरे 30 क्वेश्चन जो कि इसमें से फंसेगा जरूर। तो I hope आपको समझ में आ जाए, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है बोलने में। तो चलो 5 बजे मिलते हैं दोबारा से एसएसटी की क्लास में। इसके बीच में मैं देखती हूँ हिंदी की भी क्लास कुछ कर ले आप सभी के लिए। तो अगर आपको पसंद आए तो ही अपने दोस्तों को शेयर करो, लाइक करो, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ ये जरूर है कि आप पढ़ जरूर लेना, क्योंकि यहाँ से पूछा जरूर जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, thanks for watching.